World wide web, जिसे एक वेब के रूप में भी जाना जाता है, वेबसाइटों या वेब पेजों का एक संग्रह है जो वेब सर्वर में संग्रहित होता है और internet के माध्यम से स्थानीय कंप्यूटरों से जुड़ा होता है। अन्य शब्दों में WWW world wide web program standard एक दशमलव दो का एक सेट होता है जो internet पर किसी यूजर को प्रोटोकॉल्स की मदद से वेब पेज को क्रिएट करने एवं एक्सेस करने की सुविधा देती है। ये website text, image, graphics, audio और वीडियो से मिलकर बनते हैं। वेबसाइट एक प्रकार का पेज है जो internet पर HTTP hyper text transfer protocol के सपोर्ट से एक्सेस की जाती है। World wide web WWW का आविष्कार टिम बर्नर्स-ली सर्न उन्नीस सौ नवासी द्वारा किया गया था। WWW world wide web internet साइटों का एक नेटवर्क है। यह internet के माध्यम से एक्सेस किए गए इंटरलिंक किए गए हाइपरटेक्स्ट डॉक्यूमेंट की एक प्रणाली है। आप उन वेब पेजों को देख सकते हैं जिनमें टेक्स्ट, इमेज, वीडियो और अन्य मल्टीमीडिया हो सकते हैं और हाइपरलिंक के माध्यम से उनके बीच नेविगेट कर सकते हैं। यह एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम वेब ब्राउज़र है जिसे वेब पेज तक पहुंचने के लिए विकसित किया गया है। पहला वेब ब्राउज़र उन्नीस सौ नवासी में लिंक्स का उपयोग केवल टेक्स्ट और मोजेक उन्नीस सौ बानवे के लिए किया गया, इलिनोइस विश्वविद्यालय में प्रस्तुत किया गया, जिसका उपयोग चित्रमय, वीडियो, संगीत और टेक्स्ट सभी के लिए किया गया था। मोजेक उन्नीस सौ चौरानवे में नेटस्केप नेविगेटर और उन्नीस सौ पंचानवे में internet एक्सप्लोरर ब्राउज़र की ओर जाता है। World wide web और internet के बीच अंतर। कुछ लोग internet और world wide web शब्दों का परस्पर प्रयोग करते हैं। उन्हें लगता है कि वे एक ही चीज हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। internet से पूरी तरह से अलग है। यह computer, लैपटॉप, टैबलेट आदि जैसे उपकरणों का एक विश्वव्यापी नेटवर्क है। यह उपयोगकर्ताओं को अन्य उपयोगकर्ताओं को ईमेल भेजने और उनके साथ ऑनलाइन चैट करने में सक्षम बनाता है। उदाहरण के लिए, जब आप ईमेल भेजते हैं या ऑनलाइन किसी से चैट करते हैं तो आप internet का उपयोग कर रहे हैं। लेकिन जब आपने जानकारी के लिए गूगल डॉट कॉम जैसी वेबसाइट खोली है तो आप world wide web का उपयोग कर रहे हैं। internet सर्वर का एक नेटवर्क है। आप एक ब्राउज़र का उपयोग करके अपने computer से एक वेब पेज का अनुरोध करते हैं और सर्वर उस पेज को आपके ब्राउज़र तक पहुंचाता है। आपके computer को एक क्लाइंट कहा जाता है जो एक प्रोग्राम वेब ब्राउज़र चलाता है और दूसरे computer सर्वर से इसकी जानकारी मांगता है। World wide web या www या वेब internet के माध्यम एक्सेस किए गए इंटरलिंक हाइपरटेक्स्ट दस्तावेजों की एक प्रणाली है। यह संगठनों के मध्य दस्तावेजों को साझा करने के लिए एक माध्यम है।
लेकिन समय बीतने के साथ यह विकसित हुआ और इसके लिए निर्धारित सीमाओं का विस्तार हुआ। world wide web का निर्माण टिमोथी बर्नर्स ली ने उन्नीस सौ नवासी में जिनेवा, स्विट्जरलैंड के CERN European particle research centre में किया था। उन्नीस सौ इक्यानवे से यह किसी को भी internet का उपयोग करने के लिए उपलब्ध हो गया। वेब एक दशमलव शून्य द world wide web से वेब दो दशमलव शून्य द सोशल वेब और फिर वेब तीन दशमलव शून्य द सेमेटिक वेब तक वेब का विकास निम्नलिखित विवरण में दिखाया गया है।